Welcome to मेरी class. तो दोस्तों, वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक करना ना भूलिए, लोग दोस्तों से शेयर करिए, सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करिए और बेल आइकन को प्रेस करिए। तो बढ़ते हैं तीन सितंबर की current affairs की ओर और लेते हैं पहला क्वेश्चन। उस रोबोट का नाम बताइए जो कोविड 19 के लक्षणों वाले लोगों के आकलन वाले स्वास्थ्य कर्मियों के जोखिम को कम कर सकता है। उस रोबोट का नाम पूछा गया है जो कम कर सकता है जोखिम को। एक ऐसा रोबोट कौन सा है? तो option A Spot, B cobot, option C. तो इसका आंसर है स्पॉट। स्पॉट नाम का हाल ही में M I T M I T Massachusetts Institute of Technology America का इंस्टीट्यूट है और हमेशा नंबर वन स्थान पर रहता है। क्यू एस जो संस्थान है इंस्टीट्यूट की, उस पर इसको, इसके द्वारा क्या होगा, रोबोट को स्पॉट नाम दिया है इसने। यह एक हैंड हेल्ड डिवाइस द्वारा नियंत्रित किया जाता है। दो मीटर की दूरी से, इंपॉर्टेंट बात है, दो मीटर की दूरी से स्वस्थ लोगों में महत्वपूर्ण संकेत जैसे शरीर का तापमान, श्वसन दर, नाड़ी दर, रक्त ऑक्सीजन आदि को इससे मापा जा सकता है। तो इम्पोर्टेंट है, इसे किसने बनाया है? तो एमआईटी इंस्टीट्यूट ने बनाया है, अमेरिका का है, और जिससे स्वास्थ्य कर्मियों के जोखिम को कम किया जा सकता है क्योंकि ये दो मीटर की दूरी से ही नाड़ी, शरीर का तापमान, श्वसन दर और रक्त ऑक्सीजन की आपूर्ति को माप सकता है। तो इम्पोर्टेंट था। अगला प्रश्न लेते हैं, ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2020 में भारत की रैंक क्या है? तो इस बार भारत की रैंक क्या हो गई है? अड़तालीसवीं रैंक भारत को प्राप्त हुई है। कौन सी रैंक प्राप्त हुई है? ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में भारत को अड़तालीसवीं रैंक प्राप्त हुई है। इंपॉर्टेंट है। अब बात करते हैं कि ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स कौन जारी करता है। तो ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स कार्नेल विश्वविद्यालय, इंस्टीट्यूट और WIPO, W I P O, WIPO विश्व बौद्धिक संपदा संगठन द्वारा प्रतिवर्ष जारी किया जाता है। हर साल ये जारी किया जाता है। और दो हज़ार विषय बीस का जो विषय है वह है वित्त नवाचार का क्या होगा। वित्त नवाचार का क्या होगा, ये इसका थीम है। अब इसके विषय में हम लोग जान लेते हैं कौन सा स्थान मिला है इसको। तो इसको अड़तालीसवीं रैंक भारत को मिली हुई है। इसके विषय में भारत ने चार स्थानों पर अपनी रैंक में सुधार किया है। स्विट्जरलैंड ने प्रथम स्थान हासिल किया है 2020 में पहली रैंक हासिल की है। वैश्विक नवाचार सूचकांक 2020 में 131 अर्थव्यवस्थाओं के बीच भारत 48वें स्थान पर है। पिछले वर्ष किस स्थान पर था? तो पिछले वर्ष भारत की स्थिति बावन स्थान पर थी। चार अंकों का सुधार हुआ है और अब किस स्थान पर है? तो अब इस अड़तालीसवें स्थान पर है। तो अगला प्रश्न लेते हैं, स्विट्जरलैंड के बाद स्वीडन, अमेरिका, ब्रिटेन और नीदरलैंड का स्थान है। सबसे अंतिम स्थान पर यमन देश है। तो ये भी आप याद रखिएगा कि सबसे अंतिम स्थान किसे मिला? यमन को मिला। पहला स्थान किसे मिला? स्विट्जरलैंड को मिला। भारत को कौन सा स्थान मिला? तो भारत को अड़तालीसवीं रैंक प्राप्त हुई है। अगला प्रश्न लेते हैं। अगला प्रश्न है, गंदगी भारत छोड़ो अभियान किस राज्य ने शुरू किया है? गंदगी भारत छोड़ो अभियान किस राज्य द्वारा शुरू किया गया है? तो ये मध्य प्रदेश द्वारा शुरू किया गया है। मध्य प्रदेश की बात करें तो मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल है। यहाँ पर भारत भवन स्थित है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि भारत भवन कहाँ पर स्थित है? तो ये भोपाल में स्थित है, जिसके वास्तुकार चार्ल्स कोरिया थे। वर्तमान सीएम शिवराज सिंह चौहान है और यहाँ का हाई कोर्ट जबलपुर में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? तो जबलपुर शहर में इसका हाई कोर्ट है, जबकि राजधानी इसकी भोपाल है। विधानसभा की 231 सीटें, लोकसभा की 29 और राज्यसभा की यहाँ पर 11 सीटें हैं। यहाँ की प्रमुख नदी नर्मदा नदी है। श्रम सिद्धि अभियान, दीदी वाहन सेवा, एफआईआर आपके द्वार, जीवन शक्ति योजना, करमवीर पुरस्कार, जीवन अमृत योजना जैसी विभिन्न योजनाएँ इसने अपने राज्य में लागू की हैं। तो कितनी सीटें हैं यहाँ विधानसभा की? 231, लोकसभा की 29, राज्यसभा की 11 सीटें हैं। और यहाँ का हाई कोर्ट जबलपुर में स्थित है, जबकि मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान हैं। इतने पॉइंट्स आप याद रखिएगा इससे। अगला प्रश्न लेते हैं। अगला प्रश्न है, जम्मू कश्मीर में नए मुख्य पोस्ट मास्टर जनरल के रूप में शामिल होने वाले व्यक्ति कौन हैं? जम्मू कश्मीर में नए मुख्य पोस्ट मास्टर जनरल के रूप में शामिल होने वाले व्यक्ति कौन हैं? तो ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाता है कि जम्मू कश्मीर में कौन सा व्यक्ति बनाया गया है? शैलेंद्र दसोरा, राजीव कुमार, प्रमोद चंद्र, हेमंत खत्री, किसे ये पोस्ट मास्टर जनरल बनाया गया है? तो जब बात कर लेते हैं तो शैलेंद्र दसोरा को ऑप्शन ए सही है, शैलेंद्र दसोरा को चीफ पोस्ट मास्टर जनरल के रूप में नियुक्त किया गया है। इससे पहले वह जम्मू कश्मीर और लद्दाख में डाक विभाग के रूप में काम कर रहे थे, समीक्षा कर रहे थे। अब जम्मू कश्मीर की बात करते हैं। अनुच्छेद 370 सभी लोगों ने पढ़ा है। अनुच्छेद 370 को निलंबित करने के बाद कब निलंबित हुआ था? तो 31 अक्टूबर 2019 को इसको निलंबित किया गया था। कब किया गया था? 31 अक्टूबर 2019 को इसे निलंबित किया गया था। कब निलंबित किया गया? 31 अक्टूबर 2019 को जम्मू कश्मीर में दो प्रांत बने। एक प्रांत आपका जम्मू कश्मीर बन गया और दूसरा प्रांत, एक प्रांत आपका जम्मू कश्मीर था और दूसरा प्रांत आपका लद्दाख बना था। कौन सा प्रांत? लद्दाख प्रांत बना था। दो प्रांत बना दिए गए थे।
केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश और पंजाब के उत्तर में है। क्योंकि जम्मू की बात हो रही है तो ये पंजाब और हिमाचल के उत्तर में स्थित है। यहाँ की शीतकालीन राजधानी जम्मू और ग्रीष्मकालीन राजधानी श्रीनगर है। कौन सी राजधानी है ग्रीष्मकालीन? श्रीनगर है। यहाँ के गवर्नर मनोज सिन्हा हैं। राज्यपाल कौन है? तो मनोज सिन्हा है राज्यपाल, तो ये भी आप याद रखिएगा। और यहाँ पर बहने वाली प्रमुख नदी कौन सी है? रावी, झेलम, चिनाब प्रमुख नदियाँ हैं। शैलेंद्र दसोरा को यहाँ का नया चीफ पोस्ट जनरल मास्टर नियुक्त किया गया है। तो इतने पॉइंट्स जम्मू कश्मीर से। और डेट याद रखिएगा कि 31 अक्टूबर 2019 को जम्मू कश्मीर को केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख और जम्मू कश्मीर में पुनर्गठित किया गया था। आर्टिकल 370 को समाप्त कर दिया गया है यहाँ पर। अगला प्रश्न लेते हैं, भारत के राष्ट्रपति द्वारा सर्वोत्तम जीवन रक्षा पदक किसे दिया गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारत के राष्ट्रपति द्वारा सर्वोत्तम जीवन रक्षक पदक पुरस्कार किसे दिया गया है? तो ये अशोक चक्र ये पुरस्कार विजेता जो हैं, भारत के राष्ट्रपति ने रेलवे सुरक्षा बल के कर्मियों को दिया है। किसे दिया है? रेलवे सुरक्षा बल के कर्मियों को दिया गया है। अब तीन तरह के पुरस्कार दिए गए हैं। सर्वोत्तम जीवन रक्षा पुरस्कार, तो पहला ही क्वेश्चन है ये, सर्वोत्तम जीवन रक्षा पदक पुरस्कार किसे दिया गया है? तो यह पुरस्कार जगबीर सिंह को दिया गया है, जो उत्तर रेलवे में कार्यरत थे और मरणोपरांत इनको दिया गया है। उत्तम जीवन रक्षा पुरस्कार की बात करें तो शिवचरण सिंह को दिया गया है। उत्तम जीवन रक्षा पदक की बात करें तो किसे दिया गया है? मुकेश मीणा को दिया गया है। ये उत्तर पश्चिम रेलवे में कार्यरत थे। शिवचरण सिंह को भी मिला है, ये पश्चिम रेलवे में कार्य कर रहे थे। जबकि सर्वोत्तम जीवन रक्षा पदक किसे दिया गया है? तो ये जगबीर सिंह को सर्वोत्तम जीवन रक्षा पदक दिया गया है। जीवन रक्षा पदक जो ये अशोक चक्रीय वीरता पुरस्कारों की ही एक श्रृंखला है और इसकी शुरुआत 1961 में हुई थी। कब हुई थी? 1961 में इसकी शुरुआत हुई थी। सर्वोत्तम जीवन रक्षा पदक, उत्तम रक्षा पदक और जीवन रक्षा पदक, ये तीनों ही राष्ट्रपति द्वारा दिए जाते हैं। तो इम्पोर्टेंट थे। अगला प्रश्न लेते हैं। अगला प्रश्न है, भारतीय रेलवे द्वारा विकसित स्वास्थ्य सहायक का नाम क्या है? ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है। भारतीय रेलवे द्वारा निर्मित स्वास्थ्य सहायक का नाम क्या है? रक्षक, अर्जुन मेडिको, रेल हेल्थ, तो इसका नाम रक्षक है। भारतीय रेलवे ने एक रोबोट बनाया है, जिस रोबोट का नाम क्या दिया गया है? रक्षक नाम दिया गया है। और यह डॉक्टर और मरीज के बीच संवाद को बनाएगा। यह तापमान, नाड़ी, ऑक्सीजन प्रतिशत सहित विभिन्न मापदंडों को माप सकता है। मरीजों को दवाई, भोजन भी उपलब्ध करा सकता है।
इसकी जो बैटरी है वो छः घंटे तक कार्यरत रहती है और यह 10 किलोग्राम का वजन भी उठा सकता है। इसे एंड्रॉयड मोबाइल ऐप के द्वारा भी संचालित किया जा सकता है। किसके द्वारा? एंड्रॉयड मोबाइल ऐप द्वारा इसको संचालित किया जा सकता है। तो इम्पोर्टेंट है रक्षक। रक्षक को देख लेते हैं। ये रहा आपका Rakshak. Indian Railways developed robot named Rakshak to assist hospital staff in COVID nineteen patient care. तो इम्पोर्टेंट था, इसे याद रखिएगा आप। एंड्रॉयड ऐप पर आधारित है, 10 किलो तक का वेट उठा सकता है और इसकी एक बार बैटरी चार्ज होने पर 6 घंटे तक कार्यरत रहती है। अगला प्रश्न है, कौन से देश द्विपक्षीय सैन्य अभ्यास इंद्र 2020 आयोजित करेंगे? कौन से दो देश हैं जो द्विपक्षीय सैन्य अभ्यास को आयोजित करते हैं? भारत, रूस, रूस और जापान, भारत और ब्रिटेन। तो कौन से ऐसे देश हैं जो द्विपक्षीय सैन्य अभ्यास का वर्णन करते हैं? तो ये भारत और रूस, जो आंसर है ऑप्शन बी नंबर इसका सही है। द्विपक्षीय अभ्यास होता है। हाल ही में कौकाज नामक जो बहुपक्षीय अभ्यास रूस में होता था, भारत इसमें शामिल हो रहा था लगातार। इस बार भारत ने इससे बाहर हो गया है या नहीं जाने का निर्णय है। कारण चीन से तनातनी है और चीन भी इसमें बहुपक्षीय सैन्य अभ्यास में शामिल हो रहा था। तो इसको याद रखिएगा। इंद्र किसके मध्य होता है? रूस और भारत के मध्य आयोजित किया जाता है। इस बार इसका आयोजन अंडमान निकोबार भारत में होगा। तो अगला प्रश्न लेते हैं। गृह मंत्री अमित शाह ने दिल्ली से किस धार्मिक स्थान तक जाने के लिए वंदे भारत एक्सप्रेस शुरू करने की घोषणा की है? तो इसका आंसर है वैष्णो देवी। ये कटरा तक जाने के लिए इन्होंने वंदे भारत एक्सप्रेस शुरू की थी। कहाँ तक? कटरा तक, दिल्ली से कटरा तक के लिए, कटरा वाराणसी में। तो ये वाराणसी इसका आंसर सही हो जाएगा। अगला प्रश्न ले लेते हैं। रेलवे बोर्ड का चेयरमैन एवं सीईओ किसे नियुक्त किया गया है? सीईओ का पद पहली बार बनाया गया है। इस पद के लिए बीके यादव को चुना गया है, जो पहले से ही रेलवे बोर्ड के चेयरमैन थे। तो इम्पोर्टेंट हो जाता है क्योंकि पहली बार चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर का पद बनाया गया था, जिस पर चेयरमैन को ही नियुक्त कर दिया गया है। रेलवे बोर्ड का गठन कब हुआ था? तो 1905 में हुए था, जबकि रेलवे का राष्ट्रीयकरण कब हुआ? तो 1950 में हुआ था। पीयूष गोयल वर्तमान समय में रेलवे मंत्री हैं, तो इम्पोर्टेंट हो जाता है। बीके यादव की बात कर लेते हैं, तो ये बीके यादव हैं जिन्हें सीईओ के पद पर नियुक्त किया गया है और ये पहले से ही रेलवे बोर्ड के चेयरमैन थे। तो अगला प्रश्न ले लेते हैं, किस देश के पास दुनिया की सबसे बड़ी नौसेना है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
किस देश के पास दुनिया की सबसे बड़ी नौसेना है? तो चीन के पास दुनिया की सबसे बड़ी नौसेना है। चीन की बात करें तो इस चीन में 22 प्रांत हैं। कितने प्रांत हैं? 22 प्रांत हैं और ये एशिया महाद्वीप के पूर्व में स्थित है। कहाँ स्थित है? एशिया महाद्वीप के ये पूर्व में स्थित है। कागज, कंपास, कागज, कंपास, बारूद और मुद्रण के क्षेत्र में दुनिया चीन की ऋणी है। सबसे पहले चीन ने ही कागज, कंपास, बारूद और मुद्रण का आविष्कार किया था। चीन का मुख्य भाग जनवादी गणराज्य चीन कहलाता है। क्या कहलाता है? जनवादी गणराज्य चीन कहलाता है। यहाँ की भाषा मंदारिन विश्व में सर्वाधिक भाषा बोली जाती है। हाल ही में अगर बजट की बात करें तो चीन ने अपने रक्षा बजट में छः दशमलव छः परसेंट की वृद्धि की है। भारत में पैंगोंग त्सो झील को लेकर काफ़ी विवाद चल रहा है। चीनी घुसपैठ को भारतीय सेना ने अभी नाकाम किया है कल ही, तो इम्पोर्टेंट हो जाता है। चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग है, प्रधानमंत्री ली केकियांग है। कौन है? ली केकियांग है। और मुद्रा यहाँ की युआन या रेनमिनबी है। कौन सी मुद्रा है? युआन या रेनमिनबी है। और इसका मंगल मिशन तिहान येन है। मंगल मिशन का नाम क्या है? तिहान येन वन इनके मंगल मिशन का नाम है। अगला प्रश्न लेते हैं, विश्व के सबसे बड़े सौर ऊर्जा उत्पादक का दर्जा हासिल किया है, किसने हासिल किया है? अडानी ग्रीन कंपनी ने, रिलायंस इंडिया लिमिटेड ने, एनटीपीसी ने, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो ये दर्जा मिला है इस बार किसे मिला है? अडानी ग्रीन कंपनी को दिया गया है। अडानी ग्रीन कंपनी ने विश्व के सबसे बड़े सौर ऊर्जा उत्पादक का दर्जा हासिल कर लिया है। अडानी ग्रीन की बात करें तो इसकी स्थापना 2015 में हुई थी और इसके प्रमुख गौतम अडानी हैं या सीईओ फाउंडर कौन है? गौतम अडानी इसके सीईओ फाउंडर हैं और इसका हेडक्वार्टर्स अहमदाबाद में स्थित है। कहाँ पर है? अहमदाबाद में स्थित है। और ये एक प्रकार की रिन्यूएबल एनर्जी इंडस्ट्री है जो सोलर एनर्जी और विंड एनर्जी पर कार्य करती है। तो विश्व के सबसे बड़े सौर ऊर्जा का दर्जा किसे मिला है? अडानी ग्रीन कंपनी को मिला है। इसके फाउंडर कौन है? गौतम अडानी है। ये कंपनी 2015 में स्थापित हुई और इसका मुख्यालय अहमदाबाद में स्थित है। कहाँ स्थित है? अहमदाबाद में स्थित है। वीडियो को लाइक करना और सब्सक्राइब करना ना भूलिए, दोस्तों से शेयर करिए। अगला प्रश्न है, तमिलनाडु में एम्बुलेंस चलाने वाली भारत की पहली महिला बन गई हैं। M Veeralakshmi, S Padmavati, Shri R Lekha या कृतिका पांडे। तो एम वीरलक्ष्मी जो हैं ये तमिलनाडु में एम्बुलेंस चलाने वाली भारत की पहली महिला बन गई हैं। कौन बन गई हैं? पहली महिला बन गई हैं। ये देख लीजिए आप, 108 नंबर एम्बुलेंस चलाने वाली भारत की पहली महिला है। इनका नाम वीर लक्ष्मी है, एम वीर लक्ष्मी।
श्री आर लेखा की बात करें तो ये केरल में नियुक्त होने वाली पहली महिला डीजीपी है। कौन है? पहली महिला डीजीपी है जिन्हें केरल में नियुक्त किया गया है। डॉक्टर एस पद्मावती के विषय में कहा जाए तो इन्हें गॉड ऑफ कार्डियोलॉजिस्ट के नाम से जाना जाता था। यह भारत की पहली महिला हृदय रोग विशेषज्ञ थी। इनका हाल ही में निधन हो गया था। कृतिका पांडे लेखन करता है, जिन्हें एशिया क्षेत्र के लिए पुरस्कार दिया गया था लेखन के लिए। तो इम्पोर्टेंट है चारों लोग। अगला प्रश्न ले लेते हैं, तमिलनाडु की अगर बात करें तो तमिलनाडु के राज्यपाल बनवारी लाल पुरोहित हैं और मुख्यमंत्री के पलानीस्वामी हैं। यहाँ लोकसभा की उनतालीस सीटें हैं। लोकसभा की कितनी सीटें हैं? उनतालीस सीटें हैं, जबकि राज्यसभा की यहाँ पर 18 सीटें हैं। विधानसभा की 235 सीट। और यहाँ का कांचीपुरम का कैलाश मंदिर विश्व प्रसिद्ध मंदिर है। यहाँ का फसल कटाई पर्व पोंगल है। कौन सा पर्व है? पोंगल यहाँ का फसल कटाई पर्व है। और शास्त्रीय नृत्य भरतनाट्यम है। कौन सा है? भरतनाट्यम यहाँ का प्रमुख शास्त्रीय नृत्य है। इतने प्रश्न तमिलनाडु से याद रखेंगे। अगला प्रश्न लेते हैं, नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो की पहली महिला महानिदेशक कौन बनी है? तो इम्पोर्टेंट है, उषा पाढ़े जो हैं, इन्हें नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो की पहली महिला महानिदेशक बनाया गया है। अंशुला कांत की बात करें तो विश्व बैंक में ये मुख्य कार्यकारी अधिकारी हैं, वित्तीय अधिकारी हैं। गायत्री कुमार ब्रिटेन में भारत की राजदूत हैं। मोनिका मेहता भी भारत की स्विट्जरलैंड में राजदूत हैं। तो नागरिक उड्डयन की पहली महिला महानिदेशक कौन बनी है? तो ये उषा पांडे हैं। इन्हें ही महिला महानिदेशक बनाया गया है, पहली महिला महानिदेशक बनी है। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, सुमित नागल ने किसे हराकर यूएस ओपन के दौर में प्रवेश पा लिया है? पहली बार सात वर्षों में कोई भारतीय यूएस ओपन में जीता है, तो इम्पोर्टेंट है। सुमित नागल सात साल में ग्रैंड स्लैम एकल मुख्य ड्रा जीतने वाले पहले भारतीय बन गए हैं। पहला पॉइंट तो यही याद रखना है कि टेनिस प्रतियोगिता होती है, सात साल में ग्रैंड स्लैम एकल मुख्य ड्रा जीतने वाले ये पहले भारतीय बने हैं और दूसरे दौर में इन्होंने स्थान लिया है। इन्होंने ब्रैडली क्लेन को हराकर, ब्रैडली क्लान या क्लेन को हराकर tennis US open tennis tournament के दूसरे दौर में प्रवेश किया है, जीत लिया है। इससे पहले 2013 में, सात साल पहले मतलब 2013 में सोमदेव देवबर्मन, इंपॉर्टेंट है, 2013 में कौन जीता था? तो सोमदेव बर्मन ने ऑस्ट्रेलियन ओपन, यूएस ओपन और फ्रेंच ओपन तीनों जीते थे, तीनों के दूसरे दौर में पहुंचे थे। सुमित नागल तेईस साल के हैं और दुनिया में 122वें नंबर पर हैं। कितने साल के हैं ये? तेईस साल के हैं और दुनिया में इनकी रैंक कौन सी है? तो एक सौ बाईसवें रैंक पर हैं।
यूएस ओपन पर चैंपियनशिप ग्रैंड स्लैम में से एक है। तीन ग्रैंड स्लैम और होते हैं, ऑस्ट्रेलियन ओपन, फ्रेंच ओपन और विंबलडन ओपन। राफेल नडाल ने यूएस ओपन 2019 में पुरुष एकल जीता था, तो ये इंपॉर्टेंट है। और ये यूएस ओपन जो है 140वां संस्करण था। कौन सा संस्करण था? 140वां संस्करण था यूएस ओपन का। भारत में सॉरी विश्व प्रतियोगिता है और चार प्रतियोगिता होती हैं, चारों को जीतने वाले को ग्रैंड मास्टर का खिताब दिया जाता है। कौन कौन सी हैं? तो पहले सबसे होती है ऑस्ट्रेलियन ओपन, फिर होती है फ्रेंच ओपन, फिर होती है विंबलडन ओपन और लास्ट में होती है यूएस ओपन। तो इन्होंने यूएस ओपन को जीत लिया है, सात साल बाद जीतने वाले पहले भारतीय बने हैं। इसके पहले 2013 में सोमदेव देवबर्मन ने ऑस्ट्रेलिया, यूएस और फ्रेंच ओपन के दूसरे दौर में जीत हासिल की थी। तो किसे हराया है इन्होंने? ब्रैडली क्लान को हराया है। इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखिएगा। अगला प्रश्न लेते हैं, किस अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे ने सी आई आई जे बी सी राष्ट्रीय ऊर्जा नेता पुरस्कार जीत लिया है? तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है, सी आई आई और जे बी सी राष्ट्रीय ऊर्जा नेता पुरस्कार जीत लिया है। तो बात करते हैं हवाई अड्डों की। राजीव गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे ने ये पुरस्कार जीता हुआ है। तो राजीव गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा को ही हम लोग हैदराबाद हवाई अड्डे के नाम से जानते हैं। हैदराबाद हवाई अड्डे ने ही ये पुरस्कार जीता है। G I I G B C national energy leader award इसे दिया गया है। तो इम्पोर्टेंट है ये क्वेश्चन भी, इसके विषय में बात कर लेते हैं। जीएमआर की अगुवाई में राजीव गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा हैदराबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट ने ऊर्जा प्रबंधन में उत्कृष्टता के लिए 21वें राष्ट्रीय पुरस्कार में किस क्रम का पुरस्कार था? तो 21वां था राष्ट्रीय ऊर्जा नेता उत्कृष्ट ऊर्जा कुशल इकाई का पुरस्कार जीता है। इसका आयोजन भारतीय उद्योग परिषद और जीबीसी यानी गोदरेज ग्रीन बिजनेस सेंटर द्वारा किया गया था। अगर हम सीआईआई की बात करें तो इसके प्रमुख वर्तमान समय में कौन है? उदय कोटक इसके प्रमुख हैं। कौन है? भारतीय उद्योग परिसंघ के अध्यक्ष, इंपॉर्टेंट है, ये भी याद रखिएगा। श्री उदय कोटक इसके अध्यक्ष हैं। यह पुरस्कार एनर्जी एफिशिएंसी के समिट के 19वें संस्करण 6 अगस्त से 28 अगस्त 2020 को एनर्जी एफिशिएंसी पर दिया गया था। हैदराबाद अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा को लगातार चौथे वर्ष उत्कृष्ट ऊर्जा कुशल इकाई पुरस्कार और लगातार दूसरे वर्ष नेशनल एनर्जी लीडर का पुरस्कार दिया गया है। तो इम्पोर्टेंट है, इसे आप नोट करिएगा। सीआईआई के बारे में दिया गया है, इसके वर्तमान प्रमुख कौन है? तो इसके वर्तमान प्रमुख श्री उदय कोटक हैं और इसके प्रेसिडेंट कौन हैं? तो टीवी नरेंद्र हैं और इसका मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है। वीडियो को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और दोस्तों को शेयर करना ना भूलिए।
आप आज इतना ही रखते हैं, कल मिलते हैं।